Welcome to my YouTube channel Madrenal इससे पहले के वीडियो में मैंने हीपेरिन के बारे में बताया था कि हीपेरिन क्या होता है उसकी हिस्टरी क्या है, कॉम्प्लिकेशन क्या है, उसके डोजेज क्या क्या होते है ये सारी चीज़े, उसके से अंडर डोज, लो डोज, ड्यूरिंग डालेसिस क्या होता है अगर वो वीडियो आपने नहीं देखिए तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है एक बार उसे जरूर देखें तो ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी आज का हमारा टॉपिक है हिपेरिन फ्री डालेसिस हिपेरिन फ्री डालेसिस कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, किस कंडिशन में करते हैं क्या क्या complications हो सकते हैं इसको करने से और उसको हम manage कैसे करेंगे इसके बारे में हम जानेंगे जैसे कि आप सभी को पता है इससे पहले के वीडियो में मैंने बताया है कि हिपैरिन एक प्रकार का anticoagulant होता है anticoagulant it means वो blood को clot नहीं होने देता है लेकिन अभी हम देखेंगे कि हिपैरिन free dialysis करना है मतलब dialysis के टाइम पे हमें हिपैरिन नहीं देना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले थोड़ा सा देख लेते हैं यह anticoagulant होता है यह mucopolysecretes होता है और clotting को prevent करता है हिपैरिन free dialysis हम उन patients को करेंगे उन patients के लिए choice होती है जिसको पहले से हिपैरिन induced thombrocytopenia रहता है या actively उनको bleeding होते रहता है उस time पे हम हिपैरिन free dialysis करते हैं ठीक है अब indications क्या क्या होते हैं मतलब किस किस condition में और हम हिपैरिन free dialysis करेंगे पहला होता है surgery कोई भी surgery हो चाहे वो eye से related हो अब surgery यह नहीं कि एक मेहना पहले surgery हुआ है तो हम हिपैरिन free dialysis कर सकते हैं रिसेंटली अगर कोई surgery हुआ है एक दो दिन या एक हपते के अंतरगत जैसे eye surgery हो गया कार्डियक से related कोई surgery हो गया brain surgery हो गया किसी भी प्रकार की surgery अगर रिसेंटली हुई है तो उस टाइम पे हम हिपैरिन free dialysis करेंगे second thing intracranial अगर कुछी भी patient को hemorrhage हुआ है कोगिलो पैथी है उस टाइम पे भी हम क्या करेंगे हिपैरीन हिप्री Parks करेंगे rimnell transplant होने वाला है यहों ग्या है उस टाइम पे Paracardiasis को है उस टाइम में इस को वायरे में इस को ब्लूडिंग होने के chances हैं क्या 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 हो सकता है तो सबसे पहला खौंप्लिकेशन तो यह ही होगा है करएंगे तो clotting होने के chances रहेंगे ब्लड क्लॉटिंग होने के chances रहेंगे जिससे की क्या होगा पेशेट हैनेमें कह सकता है इनेमिक क्यों हो गगा क्यों कि ब्लड क्लॉट हो गया मतलब कि वो जो potting है वो हम पेसंट के बॉड़ी में तो देय नहीं सकते है वो can प्राइगा ही नहीं तो इस से पेसेंट क्या है निमिया में चल जाता है और दूसरी चीज फ्लूड ओवर लोड हो जाता है क्यूंकि क्लॉटिंग नहों करके हमें क्या है एंस फ्लॉश करते हैं, तो हम एंस Whether of the इसको हम manage कैसे करेंगे कि अगर हम जितना दे रहे हैं एस उतना ही क्या है हम उसमें यू फ को क्या है Ultra फिल्टरिशन को क्या है बढ़ाके उसमें लगा सकते हैं उसके बाद hring क्या है उतना हम ही पैरिन दे देंगे, रिसर्कुलेट कर देंगे, जिससे की डालेजर क्लॉट नहीं होगा। दूसरा चीज, अगर प्रेसेंट टॉलरेट कर सकता है, तो हम हाई ब्लड फ्लो रखेंगे। तीसरा चीज, 200-250 ml सलाइन देंगे एवरी 15 मिनट, यह टाइमिंग कम जादा हो सकती है, हम विजवल इंपेक्शन करेंगे, उसके बाद ही हम सलाइन को देंगे, मेंली 15 मिनट में देना होता है, अकॉर्डिंग टू बुक, बट हम उसको आदा घंटा में भी या 45 मिनट में भी सलाइन दे सकते हैं, विजवल इंसफेक्शन करेंगे, कि कहीं क्लॉटिंग हो तो नहीं रहा है, आर्ट्रे चंबल पूरा फ्री है कि नहीं है, वेनस चंबल फ्री है कि नहीं है, डालेजर में हम देखेंगे कि क्लॉटिंग है कि नहीं है, उसके बाद इंडिकेट ये एक च तकलिफ हो रहा है। तो उस टेमपे भी क्लोटिंग हो सकती है। तो यह सारी चीज़ेहमें देखते रहनी है। अगर हम री यूज ड्यालेजर यूज कर रहे है कि उसको फाइबर्स देखें दैंगे में इसका कि उसमें कितना पाइबर्स कंव dönॉगी है। प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अगर नोट्स रहे हैं आपको तो आप टेलीग्राम चानल से जूर सकते हूं उसका लिंक निचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है Keep Growing, Keep Learning, Thank You